खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाएँ और हमारे R9 TV को सब्सक्राइब करें।
तो जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स आज दिल्ली में यूपी भवन का घेराव करेंगे। हिंसा के बाद यूपी में हुए पुलिस एक्शन के खिलाफ यूपी भवन का घेराव किया जाएगा। जामिया कोऑर्डिनेशन कमेटी ने आरोप लगाया कि यूपी में अब तक 700 लोग गिरफ्तार किए जा चुके हैं। मुजफ्फरनगर में कई दुकानें जब्त कर ली गई हैं। इक्कीस लोगों के खिलाफ झूठे केस दर्ज किए गए हैं। वहीं कमेटी के मेंबर अजहर बताते हैं कि हम यूपी भवन के घेराव कर उन्हें यह भी बताना चाहते हैं कि हम इस मुसीबत के समय उनके साथ खड़े हैं। तो ये तस्वीरें आप देखिए, जामिया मिलिया के स्टूडेंट्स आज दिल्ली स्थित यूपी भवन का घेराव करेंगे। और आज का मुद्दा दरअसल ये होगा, घेराव किस लिए किया जा रहा है वो आपको बता दें। उत्तर प्रदेश में पिछले हफ्ते से लगातार जारी जो हिंसक गतिविधियां हुई हैं सी डबल ए के विरोध में, उसके बाद योगी सरकार का सख्त एक्शन देखने को मिला है। बहुत से लोगों को हिरासत में लिया गया है, 700 से ज्यादा लोगों की गिरफ्तारी की गई है। बहुत सी जगहों पर कुर्की करने के आदेश जारी कर दिए गए हैं। कई दुकानों को जब्त किया गया है, सील कर दिया गया है उन्हें। इसी के विरोध में दरअसल आज हल्ला बोलते यूपी भवन के बाहर नजर आएंगे जामिया मिलिया के स्टूडेंट्स। मेरठ से एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें कहा जा रहा है कि पाकिस्तान चले जाओ। दरअसल ये वीडियो किसी और का नहीं बल्कि मेरठ के एसपी सिटी डॉक्टर अखिलेश नारायण का है। वीडियो में साफ देखा जा रहा है कि वहां काली पट्टी बांधने को लेकर वो खफा है और लोगों से कह रहे हैं कि पाकिस्तान चले जाओ। यही नहीं, प्रदर्शनकारियों को जिंदगी काली करने का अल्टीमेटम दिखाते, दिखाई देते भी पड़े। दरअसल एनआरसी को लेकर हुए बवाल में मेरठ के एसपी सिटी अखिलेश नारायण और एडीएम सिटी आग बबूला हो गए। एसपी सिटी अखिलेश नारायण ने यह कहते हुए वीडियो उनका दिख रहा है कि खाते यहां का है, विरोध भी करते हो। उन्होंने इतना तक कहा कि पाकिस्तान चले जाओ। हालांकि ये सब सुनकर वहां मौजूद कुछ बुजुर्गों ने किसी प्रकार की कोई आपत्ति तो नहीं जताई, लेकिन इस तरह की बयानबाजी से माहौल और खराब हो सकता है। शायद ये बात अधिकारी जानते नहीं है या फिर जानकर भी अनजान बन रहे हैं, क्योंकि कोई भी हिंदुस्तानी खुद को पाकिस्तानी होना नहीं सुनना चाहता।